So guys, आज हम सीखेंगे internal body parts names means शरीर के अंदरूनी अंगों के नाम hindi और english में। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं। सो ये है कंकाल। कंकाल को english में स्केलेटन बोलते हैं। स्केलेटन, स्केलेटन मीन्स कंकाल। और ये है खोपड़ी। खोपड़ी को english में स्कल बोलते हैं। स्कल, स्कल मीन्स खोपड़ी। और ये है फेफड़े। फेफड़ों को english में लंग्स बोलते हैं। लंग्स मीन्स फेफड़े। और यह है नसें। नसों को english में वेन्स बोलते हैं। वेन्स मीन्स नसें। और यह है पाचन तंत्र। पाचन तंत्र को english में डाइजेस्टिव सिस्टम बोलते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम मीन्स पाचन तंत्र। और यह है दिमाग। दिमाग को english में ब्रेन बोलते हैं। ब्रेन मीन्स दिमाग। और यह है जिगर। जिगर को english में लिवर बोलते हैं। लिवर मीन्स जिगर। और यह है जबड़ा। जबड़ा को english में जॉ बोलते हैं। जॉ मीन्स जबड़ा। और यह है वृषण, और इसको हम अंडकोश भी बोलते हैं। इसको हम english में टेस्टिस बोलते हैं। टेस्टिस मीन्स वृषण या फिर अंडकोश। और यह है अंडाशय। अंडाशय को english में ओवरी बोलते हैं। ओवरी मीन्स अंडाशय। और यह है पिंडली। पिंडली को english में काफ बोलते हैं। काफ मीन्स पिंडली। और यह है गुर्दा। गुर्दा को english में किडनी बोलते हैं। किडनी मीन्स गुर्दा। और यह है दिल। दिल को english में हार्ट बोलते हैं। हार्ट मीन्स दिल। और यह है रीढ़, मतलब रीढ़ की हड्डी, और इसको हम english में स्पाइन बोलते हैं। स्पाइन मीन्स रीढ़ की हड्डी। और यह है पसली। पसली को english में रिब बोलते हैं। रिब मीन्स पसली।
और यह है आंत। आंत को english में इंटेस्टाइन बोलते हैं। इंटेस्टाइन मीन्स आंत। एक छोटी आंत होती है और एक बड़ी आंत होती है। तो छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन बोलेंगे और बड़ी आंत को बिग इंटेस्टाइन बोलेंगे। और यह है मांसपेशी। मांसपेशी को english में मसल्स बोलते हैं। मसल्स मीन्स मांसपेशी। और यह है हड्डी। हड्डी को english में बोन बोलते हैं। बोन मीन्स हड्डी। और यह है कान का पर्दा। कान का पर्दा को english में ईयर ड्रम बोलते हैं। ईयर ड्रम मीन्स कान का पर्दा। और यह है खून। खून को english में ब्लड बोलते हैं। ब्लड मीन्स खून। और यह है नस। नस को english में नर्व बोलते हैं। नर्व मीन्स नस। और यह है मूत्राशय। इसको हम english में ब्लेडर बोलते हैं। ब्लेडर मीन्स मूत्राशय। और यह है कंठ। कंठ को english में लेरिंक्स बोलते हैं। लेरिंक्स मीन्स कंठ। और यह है तिल्ली। तिल्ली को english में हम स्प्लीन बोलते हैं। स्प्लीन मीन्स तिल्ली। और यह है गर्भाशय। गर्भाशय को english में यूटेरस बोलते हैं। यूटेरस मीन्स गर्भाशय। और यह है पेट या फिर अमाशय, और इसको हम english में स्टमक बोलते हैं। स्टमक मीन्स पेट और अमाशय। और यह है पित्ताशय। पित्ताशय को english में गॉल ब्लेडर बोलते हैं। गॉल ब्लेडर मीन्स पित्ताशय। और यह है अग्नाशय। अग्नाशय को english में पेनक्रियास बोलते हैं। पेनक्रियास मीन्स अग्नाशय। और यह है वायु नगली या फिर श्वास नगली। ये जो आप गोले में सर्कल में देख रहे हैं इसको हम वायु नगली और श्वास नगली बोलते हैं, जिसको हम english में ट्रेकिया बोलते हैं। ट्रेकिया मीन्स वायु नगली और श्वास नगली। और यह है मूत्रवाहिनी। इसको हम english में यूरिटर बोलते हैं। यूरिटर मीन्स मूत्रवाहिनी।
और यह है अनुबंध। ये जो सर्कल में आप देख रहे हैं यह है अनुबंध और इसको हम इंग्लिश में अपेंडिक्स बोलते हैं। अपेंडिक्स मीन्स अनुबंध। और यह है मूत्रमार्ग। मूत्रमार्ग को इंग्लिश में यूरिथ्रा बोलते हैं। यूरिथ्रा मीन्स मूत्रमार्ग। और यह है महाधमनी। महाधमनी को इंग्लिश में हम एओर्टा बोलते हैं। एओर्टा मीन्स महाधमनी। और यह है मध्यपट। मध्यपट को इंग्लिश में हम डायाफ्राम बोलते हैं। डायाफ्राम मीन्स मध्यपट। और यह है मलाशय। मलाशय को इंग्लिश में हम रेक्टम बोलते हैं। रेक्टम मीन्स मलाशय। तो गाइस अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि हम फेफड़ों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं।